सादर प्रणाम, आप सभी का हमारे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। आज एक बार फिर से मैं उपस्थित हो चुकी हूँ एक नई वीडियो के साथ, एक motivational story के साथ। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज mother's Day है, तो mother's Day special एक नई वीडियो के साथ मैं आई हूँ। आशा करती हूँ कि आज की ये motivational story आप सभी भाई बहनों को पसंद आएगी। तो अपने वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते और स्टार्ट करते हैं आज की story. एक समय की बात है, एक बच्चे का जन्म होने वाला था। जन्म से कुछ क्षण पहले उसने भगवान से पूछा, मैं इतना छोटा हूँ, खुद से कुछ भी नहीं कर सकता, भला धरती पर मैं कैसे रहूंगा? कृपया मुझे अपने पास ही रहने दीजिए, मैं कहीं नहीं जाना चाहता। भगवान बोले, मेरे पास बहुत से फरिश्ते हैं, उन्हीं में से एक मैंने तुम्हारे लिए चुन लिया है, वो तुम्हारा ख्याल रखेगी। बच्चे ने कहा भगवान से, भगवान पर आप मुझे बताइए, यहाँ स्वर्ग में मैं कुछ नहीं करता, बस गाता और मुस्कुराता हूँ, मेरे लिए खुश रहने के लिए इतना ही बहुत है। भगवान बोले बच्चे से, तुम्हारा farishta तुम्हारे लिए गाएगा और हर रोज तुम्हारे लिए मुस्कुराएगा भी, और तुम उसका प्रेम महसूस करोगे और खुश रहोगे। फिर बच्चे ने भगवान से पूछा, जब वहां लोग मुझसे बातें करेंगे तो मैं समझूंगा कैसे? मुझे तो उनकी भाषा भी नहीं आती। भगवान बोले बच्चे से, तुम्हारा farishta तुमसे सबसे मधुर और प्यारे शब्दों में बात करेगा, ऐसे शब्द जो तुमने यहाँ भी नहीं सुने होंगे, और बड़े धैर्य और सावधानी के साथ तुम्हारा farishta तुम्हें बोलना भी सिखाएगा। बच्चे ने भगवान से पूछा, और जब मुझे आपसे बात करनी हो तो मैं क्या करूँगा? भगवान बोले बच्चे से, तुम्हारा farishta तुम्हें हाथ जोड़कर प्रार्थना करना सिखाएगा और इस तरह तुम मुझसे बात कर सकोगे। बच्चे ने भगवान से कहा, मैंने सुना है कि धरती पर बुरे लोग भी होते हैं, उनसे मुझे कौन बचाएगा? भगवान बोले बच्चे से, तुम्हारा farishta तुम्हें बचाएगा, भले ही उसकी अपनी जान पर खतरा क्यों ना आ जाए। बच्चे ने कहा भगवान से, लेकिन मैं हमेशा दुखी रहूंगा क्योंकि मैं आपको नहीं देख पाऊंगा। भगवान बोले बच्चे से, तुम इसकी चिंता मत करो, तुम्हारा farishta हमेशा तुमसे मेरे बारे में बात करेगा और तुम वापस मेरे पास कैसे आ सकते हो ये बताएगा। उस वक्त स्वर्ग में असीम शांति थी, पर पृथ्वी से किसी की कराहने की आवाज आ रही थी। बच्चा समझ गया कि अब उसे जाना है। उसने रोते रोते भगवान से पूछा, हे ईश्वर, अब तो मैं जाने वाला हूँ, कृपया मुझे उस फरिश्ते का नाम बता दीजिए। भगवान बोले, फरिश्ते के नाम का कोई नाम नहीं है, क्योंकि farishta हमेशा farishta ही रहता है। बस इतना जानो कि तुम उसे माँ कह के पुकारोगे। Happy mother's day. दुनिया की सभी माताओं को मेरा सादर प्रणाम। आशा करती हूँ कि आज की हमारी ये motivational story आप सभी को पसंद आई होगी और इस वीडियो से आप सभी भाई बहन कुछ शिक्षा प्राप्त करेंगे। सबसे पहले यही अनुरोध करूंगी कि अपनी माताओं को जरूर सम्मान दें, आदर करें और उनका कहना जरूर मानें। लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें। प्रणाम।